फ्रेंड्स टेन परसेंट लोग ही ऐसे हैं जिनको अनचाहे बालों की प्रॉब्लम नहीं होती है। कहने का मतलब है कि कुछ लोगों को facial hair upper lips की प्रॉब्लम होती ही नहीं है, उनके होते ही नहीं है वो। बट नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको अनचाहे बालों की facial hair upper lips की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है। अगर आप भी इन्हीं चीज़ों से परेशान हैं, इन्हीं बातों से गुजर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा facial hair है, खासतौर से upper lips की प्रॉब्लम है सबसे ज़्यादा वही परेशान करती है और threading करा करा कर आपकी स्किन डार्क होने लगी है और चाहते हैं कि बस कोई एक परमानेंट सॉल्यूशन आपको मिल जाए।
आपको
तो फ्रेंड्स आज मैं आपको हेयर रिमूव करने का ऐसा परमानेंट सॉल्यूशन बताऊंगी, जब आप इसको यूज करेंगे तो आप खुद हैरान हो जाएंगे, ये इतनी कमाल की रेमेडी है। साथ ही फ्रेंड्स ये रेमेडी कोई भी स्किन टाइप्स के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और जब आप इस रेमेडी को यूज करेंगे तो मैं वादा करती हूँ कि आप हेयर रिमूव करने पार्लर तो कभी नहीं जाना चाहोगे, क्योंकि ये रेमेडी है ही इतनी कमाल की कि हंड्रेड परसेंट आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। तो फुल प्रोसेस जानने के लिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। Hello friends, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो सबसे पहले हमें लेना है एक क्लीन बाउल और उसमें हमें लेना है one teaspoon sugar. Friends sugar हमारे स्किन के डेड सेल को बड़े ही जेंटल तरीके से रिमूव कर देती है, हमारे स्किन को काफी क्लीन करती है।
और उसके
उसके बाद हमें लेना है लेमन। मैंने हाफ लेमन लिया है,
तो आप लेमन जूस इसमें ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ पर दो चम्मच लेमन जूस ऐड किया है।
फ्रेंड
जब भी कोई हम इस तरह की कोई रेमेडी बनाते हैं तो उसमें हम लेमन जूस इसलिए ऐड करते हैं कि लेमन हमारी स्किन को फेयर बनाता है, साथ ही स्किन की जो गंदगी है उसको भी अच्छे से क्लीन कर देता है, नेचुरल ब्लीच का काम करता है।
उस नींबू आपकी स्किन के लिए लाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग का काम करता है। वैक्सिंग के दौरान अगर आपकी स्किन डार्क हो गई है, काली हो गई है, तो ये वाली जो रेमेडी है आप जब यूज करेंगे तो आपकी वैक्सिंग भी हो जाएगी और हेयर भी रिमूव हो जाएंगे और स्किन काली भी नहीं पड़ेगी। अब इसके बाद फ्रेंड्स हम लेंगे हनी यानी शहद। मौसम अभी थोड़ा ठंडा ही है तो ये जमा हुआ था तो मैंने थोड़ा डबल बॉयलर मेथड से इसको मेल्ट कर लिया था। फ्रेंड्स अगर आपका भी हनी बॉटल में से नहीं निकलता है तो आप भी कुछ इसी तरह का डबल बॉयलर मेथड से इसको थोड़ा गर्म करके आप निकाल सकते हो। तो चलिए अब इसको बनाते कैसे हैं वो देखते हैं। फ्रेंड्स अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसको थोड़ा सा पका लूंगी, यानी कि ये जो रेमेडी है इसको हमें सिम फ्लेम पर पका लेना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए, थोड़ा चिपचिपा ना हो जाए। फ्रेंड्स इसकी चिपचिपाहट से ही हमारे जो facial hair है वो डीपली बाहर आता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपके हेयर की जो जड़ें हैं वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि जब बाहर आप वैक्स कराते हो तो 10 से 15 दिन में ही हेयर की ग्रोथ जो है वो आनी शुरू हो जाती है। बट इस रेमेडी से आपके हेयर की जो ग्रोथ है वो इतनी जल्दी वापस नहीं आएगी, बल्कि इस रेमेडी को बस एक बार भी आप यूज़ करते हैं तो बार-बार आपको ऐसा लगेगा, आप अपने हेयर को जब देखेंगे कि हेयर तो वापस ही नहीं आए हैं। ये रेमेडी है ही इतनी कमाल की, और मैं ऐसे ही नहीं कह रही हूँ, जब मैं आपको इसका लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी तो आप खुद शौक रह जाओगे कि कितनी अच्छी रेमेडी बनकर तैयार हुई है। तो इस तरीके से बनाने के बाद फ्रेंड्स गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। फ्रेंड्स इस तरह का कुछ ही तैयार हो जाएगा और ये गर्म है तो अभी ये पतला है, लेकिन जब ये थोड़ा सा ठंडा होने लगेगा तो ये जम सकता है। तो इसलिए आप जब इसे यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा ये हल्का सा गुनगुना ही रहना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, अभी ये पूरी तरह से रेडी नहीं हुआ, हमें इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है।
अब इसमें मैंने ऐड किया है half teaspoon coffee powder. Coffee powder हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि कॉफ़ी हमारी स्किन को काफ़ी फेयर बनाती है, स्किन के डेड सेल्स भी निकाल देती है।
फ्रेंड्स, कॉफ़ी स्किन से जुड़ी परेशानियों को ठीक करने में बहुत हेल्प करती है, डैमेज सेल्स को रिपेयर करती है। अगर आप स्किन पर अपनी नेचुरल निखार लाना चाहते हो तो आप इस तरीके से कॉफ़ी का इस्तेमाल कर सकते हो और आपकी स्किन काफ़ी अच्छे से फेयर होने लगेगी।
तो फ्रेंड्स, जिस तरह से वीडियो में मैंने ये रेमेडी यूज़ करना बताया है और जिस तरह से मैंने बनाना बताया है, आप बिल्कुल वैसे ही इसको यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपने हाथ के जो हेयर हैं वो रिमूव करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, इस तरीके से आपका कॉफ़ी वैक्स बनकर तैयार हो जाएगा और इसका चिपचिपापन भी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए। और फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखना कि ये जितनी चिपचिपी होगी उतनी ही जल्दी आपके ये हेयर को रिमूव करेगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपने हाथ के हेयर जो हैं वो रिमूव करके दिखाऊंगी कि किस तरीके से रेमेडी ये काम करती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने अपनी स्किन को क्लीन कर लिया है, आपको भी अच्छे से क्लीन कर लेना है। ध्यान रखना है कि कोई भी इस पर क्रीम वगैरह आपकी स्किन पर नहीं होनी चाहिए, कोई लोशन वगैरह भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अच्छे से क्लीन होनी चाहिए, तभी ये स्किन पर काम करेगी। और फिर उसके बाद में आप किसी भी कॉटन के कपड़े से अपनी स्किन को अच्छे से सुखा लीजिए। तो फ्रेंड्स, हमने जो ये कॉफ़ी वैक्स तैयार किया है, आप अपने स्किन पे अच्छे से इसे लगा लीजिए, स्प्रेड कर लीजिए, यानी कि किसी भी स्पैचुला की मदद से या फिर कोई भी चम्मच वगैरह से अपनी स्किन पर लगा लीजिए, अपने फिंगर से भी आप लगा सकते हो और अच्छे से इसको अप्लाई कर लीजिए जहाँ के भी हेयर आपको रिमूव करने हैं। फ्रेंड्स, ये ध्यान रखना है आपको कि ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा ये मेल्ट होना चाहिए, क्योंकि ये चाशनी होती है चीनी की, तो ये थोड़ी सी जम जाती है ठंडी होने के बाद में, तो इसको हल्का सा गुनगुना होना चाहिए और ज़्यादा तेज़ गर्म भी आपको नहीं करना है। जब ये अच्छी तरीके से लग जाए तो आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लीजिए या फिर कोई मार्केट में जो स्ट्रिप्स आती हैं वैक्स की, आप वो भी ले सकते हो। और अच्छे से इसे दबाते हुए, आपको अच्छे से दबाते हुए, प्रेशर करते हुए इसको छुड़ाना है। तो इस तरीके से देखिए, जैसे मैं कर रही हूँ, आपको ऐसे ही करके दबाना है। अगर आपको लगता है कि ऊपर से चिपचिपापन आ रहा है इस वैक्स का, तो आप इस पर टैल्कम पाउडर भी ऊपर से छिड़क सकते हैं। और बस इस तरीके से लगाने के बाद ये देखिए, आपको एक झटके से इसको रिमूव करना है, यानी कि इस कपड़े को खींच लेना है। तो ये देखिए, एक बार में ही मेरे सारे के सारे ये जो हेयर हैं वो निकल गए हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल सामने आपके रिजल्ट है इसका, बिल्कुल लाइव रिजल्ट मैं दिखा रही हूँ। साइड में जहाँ पर मैंने नहीं यूज़ किया है इसको, वहाँ के हेयर अभी हैं, और जहाँ पर मैंने इसको यूज़ किया था वहाँ के हेयर बिल्कुल रिमूव हो गए हैं, एक भी हेयर नहीं बचा है। फ्रेंड्स, वीडियो आपने अगर यहाँ तक देखा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे आपका प्यार झलकता है। तो फ्रेंड्स, एक बार और मैं आपको हेयर रिमूव करके दिखाती हूँ अपने हैंड के दूसरे साइड के। तो मैं ये कॉफ़ी वैक्स अपने हैंड पर लगा लूँगी और अच्छे से डैप डैप करके, और जब हम इसको छुड़ाएंगे तो अपवर्ड डायरेक्शन में ही हमें अपने हेयर को रिमूव करना है और झट से इसको छुड़ा लेना है।
इससे होगा क्या कि जो हमारे हेयर हैं वो इस तरह से इस कपड़े पर चिपक करके बाहर आ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, I think ये डार्क कॉफ़ी कलर है, तो इस तरह से आपको कलर की वजह से हेयर शायद नहीं दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन इसमें हेयर आ चुके हैं। इस तरह का हेयर रेमेडी फ्रेंड्स आपकी स्किन में हेयर ग्रोथ को स्लो डाउन करती है और इस रेमेडी से जो हमने इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ किए हैं वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे काम करते हैं। ये केमिकल फ्री रेमेडी है फ्रेंड्स। मार्केट में मिलने वाली तरह तरह की वैक्स आती हैं और हमको उनसे तरह तरह की प्रॉब्लम भी होने लगती है, लेकिन ये होममेड वैक्स है, ये आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट नहीं देगी। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि आपकी स्किन अगर सेंसिटिव है तो वो हल्की फुल्की सी रेड हो सकती है, तो इस हेयर रिमूव करने के बाद तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये थोड़ी देर में खुद ही नॉर्मल भी हो जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने वैक्सिंग कर ली है और गुनगुने पानी से अच्छे से मैंने इसको क्लीन कर लिया है। फ्रेंड जब भी आप वैक्स के बाद अपना स्किन वॉश करेंगे तो आप गुनगुना पानी ही यूज़ करेंगे, क्योंकि चीनी यहाँ पर चिपचिपाहट थोड़ी सी दे देती है, तो उसके लिए आपको गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरह से मेरे हेयर सारे रिमूव हो गए हैं और मैंने एक तरफ के ही अपने हेयर रिमूव करे हैं, क्योंकि मुझे आपको लाइव रिजल्ट दिखाना था, इसलिए मैंने एक ही तरफ के रिमूव किए हैं और दूसरी तरफ के नहीं किए हैं। तो फ्रेंड्स अब आपको अपनी स्किन पर अच्छे से मॉइस्चराइजर लगा लेना है कोई सा भी, या फिर आप मैं सजेस्ट करूंगी आपको कि आप कोकोनट ऑयल लगा सकते हैं। कोकोनट ऑयल से भी आपकी स्किन काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो जाती है और ये बहुत ही अच्छे से काफ़ी अच्छा मॉइस्चराइजर का भी काम करता है, तो आप इसको भी लगा सकते हैं। इस तरह की रेमेडी से फ्रेंड्स कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। मार्केट की जो वैक्स होती हैं वो कभी-कभी ऐसा होता है कि रिएक्शन कर जाती हैं, लेकिन ये होम रेमेडीज़ हैं, ये कभी भी कोई साइड इफेक्ट नहीं देती हैं। तो ये होम रेमेडी आपका पैसा और टाइम दोनों बचाएगी। तो फ्रेंड्स I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लाइक शेयर और अपने प्यारे से कमेंट्स जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।